हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इससे पहले आपने शायद विद्युत ऋणता electronegativity and electron gain enthalpy electron gain enthalpy यानी कि इलेक्ट्रॉन लब्धि एंथैल्पी ये वाला पार्ट किया है आपने। कल फॉर्मूला याद किया, वीडियो नहीं बन पाया था। आज अपन जो टॉपिक पे चर्चा करेंगे, वो चर्चा करेंगे संयोजकता बैलेंसी। आप आज जो टॉपिक है, आपने बहुत बार नाम सुना होगा इसका, संयोजकता बैलेंसी। संयोजकता क्या है? संयोजकता इसकी एक संयोजकता होती है, इसकी दो संयोजकता होती है, इसकी इतनी होती है, उसकी उतनी होती है। ये वो आपने खूब नाम सुने होंगे संयोजकता के केस। संयोजकता के केस में अपन इनका अच्छे से आकलन करा देंगे आपको। जैसे कि आपने पीरियोडिक टेबल पढ़ी है, उसको भी मैं याद कराऊँगा बीच बीच में कि फिक्स किन की है, किन की चेंज होती है, किसकी क्या क्या हो सकती है और क्यों किसकी प्लस में होगी और उसी की माइनस में क्यों हो जाती है। तो आज का अपना जो टॉपिक है वो क्या है, संयोजकता। तो कॉपी पेन उठा लीजिए और बैलेंसी के ऊपर अपन चर्चा करेंगे। साथ में इंग्लिश मीडियम वालों का भी मैं पेज यहाँ पे एक्सप्लेनेशन करूँगा, ऐसी कोई बात नहीं है। संयोजकता का सीधा मीन्स में अगर मैं आपको बताऊँ तो यही होता है कि कोई भी एलिमेंट है, कोई भी एलिमेंट है ना, एलिमेंट का कोई भी एटम, उसके आउटर सेल में यानी कि बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो उसके बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक तरह से संयोजकता बैलेंसी को ही बताती है। जैसे आपने पता है मेंडलीफ बहुत बुद्धिमान व्यक्ति था। क्यों इंटेलिजेंट क्यों था वो? क्योंकि उसने जो सेकंड ए सेकंड बी ऐसे कुछ जो बनाया था ना उसने, वो एक से लेके सात तक का जो रोमन संख्या में जो उसने किया था, वो एक तरह से उनके बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों के आधार पर ही किया था, उसका बेस वही था। इसीलिए तो उसने अक्रिय गैसों का नाम जिक्र नहीं किया, क्योंकि वो संयोजकता में सात तक हेलोजन को उसने सेवन ए में बांटा, यानी कि हेलोजन के बाह्यतम कोश यानी कि सत्रहवें वर्ग सेवनटीन ग्रुप के बाह्यतम कोश में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसको अपन पीरियोडिक टेबल से भी कैलकुलेशन करा देंगे आपको कि क्या संयोजकता होती है और क्या संयोजकता नहीं होती है। ठीक है, तो यही बात कह रहा है कि किसी तत्व के बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या उस तत्व की संयोजकता का निर्धारण करती है। यानी कि किसी भी परमाणु की अगर अपन बैलेंस देखते हैं तो यही कहते हैं कि उसके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन, आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है वो उसकी संयोजकता बैलेंस कहलाती है। ठीक है, इस बात को आप अच्छे से ध्यान में रखो कि बैलेंसी के केस में अपने को क्या है। अब जैसे मैं आपको संयोजकता इस टेबल में समझाने की कोशिश करूँ, थोड़ा सा आपको ये हॉरिजॉन्टल दिख रहा होगा कि ये अपनी एक पीरियोडिक टेबल है, ये पूरी नहीं आ पा रही है इसके अंदर, है ना, इसकी ये प्रॉब्लम है। आप इस बात को समझो, मैं सिर्फ ओनली ओनली फॉर चर्चा करने वाला हूँ एस ब्लॉक के ऊपर। किस पर चर्चा करने वाला हूँ? एस ब्लॉक के ऊपर। एस ब्लॉक का जो पहला ग्रुप है उसके बाह्यतम कोश में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? एक इलेक्ट्रॉन होता है। यानी कि इनकी हाइड्रोजन को छोड़ के लिथियम से लेके सीजियम तक की इन लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम और सीजियम हमेशा प्लस वन इनकी ऑक्सीकरण अवस्था होगी, प्लस वन ऑक्सीडेशन नंबर होगा, क्योंकि इनके आउटर सेल में एक इलेक्ट्रॉन है। हाइड्रोजन के भी आउटर सेल में एक इलेक्ट्रॉन है।
बट हाइड्रोजन की प्रॉब्लम है, ये प्लस वन और माइनस वन दोनों देता है, उसका भी सिस्टम समझा देंगे आपको। ऐसे ही आपका बेरिलियम से लेके बेरियम तक ये, ये हमेशा प्लस टू देंगे। कभी भी किसी भी कंपाउंड में देखने को मिले आपको हमेशा जो सेकंड ग्रुप है वो हमेशा हमेशा के लिए कितना मिलेगा आपको देखने के लिए, प्लस टू दिखेगा। ऐसे ही स्कैंडियम, इट्रियम, लेंथेनम, एक्टिनियम ये ऑलमोस्ट प्लस थ्री के अंदर आपको दिखाई देते हैं। अब अपन बात कर लेते हैं इसी प्रकार से पी ब्लॉक की। तो पी ब्लॉक में जरा आप गौर से देखिए कि जो आपका ये तेरहवा वर्ग है, बोरोन फैमिली है, इनके बाह्यतम कोश में तीन इलेक्ट्रॉन है, तो इनकी संयोजकता तीन मानते हैं। ऐसे ही कार्बन के फैमिली है, इसमें चार है, संयोजकता चार मानेंगे। नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन है और बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इसको अष्टक कंप्लीट करने के लिए इसको कितने मतलब साझा करना पड़ता है, तीन से ही साझा करना पड़ता है। अभी इस बात को अपन नंबर ऑफ ऑक्सीडेशन से समझाने की कोशिश करेंगे कि ये ऑक्सीडेशन नंबर और इन दोनों चीज़ों में क्या फ़र्क होता है। देखो संयोजकता के केस के ही अंदर ये टॉपिक है कि अगर आप इन तत्वों के जो आप संयोजकता की बात करते हो, इनके गुणधर्मों की बात करते हो, तो यहाँ आपको एक चीज़ दिखाई दे रही होगी कि अभी जो अपन ने बात किया है कि इन तत्वों के जो गुणधर्म हैं, तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। और हम जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जानते हैं वो कौन सा जानते हैं, वही जानते हैं टू एट एट जो भी जानते हैं, ये वाले जानते हैं अपन। तो इनके केस में क्या बात है अपने को कि सामान्यतः किसी तत्व के एक परमाणु से संयोग करने वाले हाइड्रोजन परमाणु की संख्या या संयोग करने वाले ऑक्सीजन परमाणु की संख्या के आधे को उसकी संयोजकता कहते हैं। देखो ये बात क्या बोलना चाहता है कि हम अगर कोई भी परमाणु जैसे कि लिथियम है, लिथियम से कितने परमाणु संयोग करें, एक हाइड्रोजन का परमाणु संयोग करें, यानी कि लिथियम से एक हाइड्रोजन जुड़ा, इसका मतलब लिथियम की संयोजकता वन, संयोजकता यानी बैलेंसी एक है। इसी प्रकार जैसे अभी मैं बात करूं कि जैसे मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम से दो हाइड्रोजन संयोग कर लिए, दो हाइड्रोजन जुड़ रहे हैं, इसका मतलब मैग्नीशियम की संयोजकता यानी कि बैलेंसी दो, यानी कि इसकी बैलेंसी टू है। इसी प्रकार जैसे एल्युमिनियम से अगर तीन हाइड्रोजन जुड़ते हैं तो मैं मानता हूं कि एल्युमिनियम की बैलेंसी कितनी है, तीन है। या फिर ये दूसरी बात कह रहा है ऑक्सीजन की आधी। ऑक्सीजन की आधी का मतलब क्या है कि जैसे कि मान लो आपको मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम कितना, ऑक्सीजन कितना है यहाँ पे, एक है, ऑक्सीजन की संख्या में कितना है, एक, ठीक है। और लेकिन इसकी जो बैलेंसी है, जैसे कि मान लो ऑक्सीजन कितनी बैलेंसी है यहाँ पे, खुद माइनस दो, और मैग्नीशियम की कितनी हो जाएगी यहाँ पे, प्लस दो, यानी कि संख्या पे डिपेंड करता है ये, इसके परमाणु की संख्या पे डिपेंड करता है। अगर जैसे कि मान लो एक ही परमाणु है, जैसे कि मान लो आपका यहाँ पे ये है सोडियम, और ये ऑक्सीजन से संयोग करेगा तो Na2O बना देगा, सोडियम ऑक्साइड। क्या बना देगा? सोडियम ऑक्साइड बना देता है। अब सोड ऑक्सीजन की संख्या की आधी, अब जैसे पहले वर्ग में सोडियम है तो सोडियम तो कितना है? दो है, लेकिन ऑक्सीजन कितना है? आपने शायद एक बार नाइन्थ क्लास में ये जो विकर्ण संयोग वाले सूत्र ज्ञात करने की कोशिश करे होंगे। जैसे कि मान लो आपको आपको एल्युमिनियम और ऑक्सीजन से कोई यौगिक बनाना है। क्या बनाना है? एल्युमिनियम और ऑक्सीजन से कोई यौगिक बनाना है, ठीक है। तो अब एल्युमिनियम, अब ऑक्सीजन की कितनी होती है? माइनस दो। एल्युमिनियम कितनी होती है? एल्युमिनियम कितनी होती है? तीन। तो ये आपको क्या करना है, ये ए एल टू इधर लगाना है और ओ थ्री इधर लगाना है। ऐसे आपने एक डायगोनल सिस्टम से फॉर्मूले बनाना सीखे होंगे खूब सारे, मेरे ख्याल से सीखा है। हाँ, तो उन्हीं का थोड़ा सा इस्तेमाल करना है अभी यहाँ पर भी। अब बात कर लेते हैं उनके केस में कि ये एक वर्ग का इनका क्या सिस्टम रहेगा। जैसे कि एक ही वर्ग के सभी सदस्य समान संयोजकता प्रदर्शित करते हैं। एक ही वर्ग के सभी वर्ग मतलब एक ग्रुप, एक ग्रुप के अंदर, एक ग्रुप के अंदर जो भी हैं वो सभी सदस्य एक जैसे। अभी जैसे मैंने बताया आपको कि जो पहला वर्ग है, फर्स्ट ग्रुप है एस ब्लॉक का, वो सब प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था देते हैं, क्योंकि इनके बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सेम होता है। एक ग्रुप के बाह्यतम कोश में सभी एलिमेंट्स के मतलब आउटर सेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम ही होते हैं। एस ब्लॉक अर्थात एस ब्लॉक में कितने वर्ग हैं? दो, फर्स्ट ग्रुप और सेकंड ग्रुप के सदस्यों के बाह्यतम कोश में क्रमशः एक और दो इलेक्ट्रॉन ही होते हैं, एवं इनकी संयोजकता भी क्रमशः एक और दो ही होती है। पी ब्लॉक के तत्व, पी ब्लॉक के तत्वों की अगर बात करें मैं तो तेरह से सत्रह वर्ग तक के, अट्ठारह भी है लेकिन उसका अलग सिस्टम। संयोजकता उसके बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या या आठ में से बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या को घटाने पर ज्ञात किया जा सकता है। या तो अपन क्या कह सकते हैं, उनके बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, या फिर उनके बाह्यतम कोश में से आठ घटा दें, आठ यानी कि आठ को माइनस कर दें। जैसे किसी के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन है सात, उसको आठ में से घटा दिया तो कितना बचा? वन बचा। कितना बचा? वन। तो ऐसे अपन बैलेंस निकाल सकते हैं। किसी के आउटर सेल में छः इलेक्ट्रॉन है, आठ घटा दिया, कितनी आई संयोजकता? दो। ऐसे निकालनी पड़ती है। अब आप सोच रहे होंगे, एक बात आपको समझ में नहीं आ रही होगी कि सर जैसे कि मान लो तेरहवा वर्ग है, यानी कि बोरोन फैमिली, आपका फोर्टीन ग्रुप है कार्बन फैमिली, आपका फिफ्टीन ग्रुप है नाइट्रोजन फैमिली, आपका सिक्सटीन ग्रुप है, आपका सिक्सटीन ग्रुप है ऑक्सीजन फैमिली और आपका सेवनटीन ग्रुप है फ्लोरीन, हेलोजन। एटीन की बात नहीं करते। अब आपको एक चीज़ समझ में आती होगी कि अगर मैं बात इन सब की इस प्रकार से कर रहा हूँ तो इसके बाह्यतम कोश में ओनली तीन इलेक्ट्रॉन है बोरोन के, ठीक है, तो इसकी संयोजकता तीन। कार्बन के बाह्यतम कोश में इसकी संयोजकता चार है, लेकिन नाइट्रोजन की पाँच भी है और तीन भी है। ऑक्सीजन की छः भी मान लेते हैं, दो भी है, इसकी सात भी है और एक भी है। ये क्या सिस्टम था? देखो अब बात ये आती है कि कोई भी एटम होता है वो अपने आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन पूरा करना चाहता है, आठ। अब ये बोरोन है, अब उसके बाह्यतम कोश में तीन ही है, तो ये किसी से अगर साझा कर सकता है, अगर कोवेलेंट बॉन्ड बना सकता है, पार्टनरशिप कर सकता है, तो एक इलेक्ट्रॉन के बदले एक बॉन्ड बनाएगा। तो ये तो ज़्यादा से ज़्यादा बेचारा कितना कितना इलेक्ट्रॉन का साझा कर सकता है, तीन के बदले तीन, तो इसके तो मैक्सिमम दे सकता है। ऐसे ही कार्बन को भी आप जानते हो कि कार्बन चारों संयोजकताएं से चार बॉन्ड बना लेता है, लेकिन नाइट्रोजन के कभी पाँच बॉन्ड देखे थे नहीं। ये क्या कर सकता है, क्यों नहीं बनाया नाइट्रोजन पाँच, इसकी मजबूरी है। ये क्या कर सकता है, तीन बना सकता है, क्योंकि इसका तीन बनाने में इसका अष्टक पूरा हो जाता है। तीन बना लेता है तो इसका क्या हो जाता है, अष्टक पूरा हो जाता है, इसको अपना काम बस अष्टक पूरा हो गया, स्टेबल हो गया। तो ये तीन से ही साझा करेगा, तो अपन इसको तीन भी कह सकते हैं। ऐसे ही ऑक्सीजन है बाह्यतम कोश में छः इलेक्ट्रॉन है, इसको दो ही चाहिए, तो दो के बदले दो, मतलब इसके दो इलेक्ट्रॉन काम आएँगे। इसी प्रकार फ्लोरीन के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है, सात। अभी जो मैं आपको सिस्टम बता रहा था ना कि या तो उसके बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या या आठ में से घटाकर, जैसे मैंने अभी कहा कि फ्लोरीन के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है, सात, अगर मैं इसको आठ में से घटा दूं तो क्या बचेगा, एक से हो जाता है। ऐसे ही ऑक्सीजन के केस में छः हैं, अगर आठ में से मैं छः को घटा दूं तो कितने बचेंगे, दो से हो जाता है। ऐसे ही नाइट्रोजन की। तो इस प्रकार से बैलेंसी पी ब्लॉक के केस में है कि पी ब्लॉक एलिमेंट्स अर्थात वर्ग तेरह से सत्रह तक के तत्वों की संयोजकता उनके बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या या आठ में से बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या घटाने से प्राप्त होती है। ठीक है, अगर मैं अब वर्ग अट्ठारह की बात कर रहा हूँ, स्पेशली वर्ग अट्ठारह ग्रुप एटीन की संयोजकता सामान्यतः शून्य होती है, इसलिए तो इसको शून्य ग्रुप कहते हैं। क्यों? क्योंकि इनका ऑलरेडी अष्टक कंप्लीट होता है, ना तो ये इलेक्ट्रॉन देते हैं ना इलेक्ट्रॉन लेते हैं, इसलिए इनकी संयोजकता को अपन क्या मानते हैं, जीरो। एक ही आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर संयोजकता एक से चार तक बढ़ती है। देखो बात ये ध्यान देना भी, एक आवर्त में अगर अपन बाएँ से दाएँ चलते हैं तो एक से लेकर चार तक तो संयोजकता बढ़ती है, फिर पाँच के बाद वो पाँच नहीं होती, फिर वो तीन दो एक लास्ट में चार शून्य हो जाती है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो बाएंतम कोश में जैसे कि मैं अगर एक ही आवर्त की बात करता, अभी मैं आपको दिखाऊंगा टेबल में, ठीक है, और तो देखो उसके बाद क्या करना है अपने को, यदि तत्व ऑक्सीजन से संयोग करता है तो संयोजकता एक से सात तक बढ़ सकती है, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद्युत ऋणता ज़्यादा है। इसके अलावा डी ब्लॉक तत्व लैंथेनाइड एक्टिनाइड तत्व एक से अधिक संयोजकता प्रदर्शित करते हैं। एक से अधिक का मतलब है डी ब्लॉक इनकी खास बात है। जैसे कि मान लो आपका आयरन है, एफ ई प्लस टू भी देता है, एफ ई प्लस थ्री भी दे रहा है, फोर भी दे रहा है। ऐसे कॉपर है, कॉपर प्लस वन दे रहा है, कॉपर प्लस टू दे रहा है। ऐसे आपका एम एन है, एम एन प्लस टू दे रहा है, थ्री दे रहा है, सेवन दे रहा है, प्लस मतलब ऐसे अलग अलग ऑक्सीडेशन नंबर फिक्स नहीं है इनकी, इसलिए तो इनको परिवर्तनशील बोलते हैं, है ना। इसलिए परिवर्तित संयोजकता वेरिएबल वैलेंसी कहते हैं। यह इस वर्ग के तत्वों का एक विशेष लक्षण है। कौन से वर्ग के? डी ब्लॉक के तत्वों का। अब संयोजकता के स्थान पर नया टॉपिक, नया टॉपिक, नई बात है। अब संयोजकता के स्थान पर ऑक्सीकरण अवस्था का प्रयोग किया जाने लगा है। किसका प्रयोग करने लग गए हैं? संयोजकता के स्थान पर ऑक्सीकरण अवस्था का प्रयोग करने लग गए हैं, ठीक है। किंतु विद्युत ऋणता, विद्युत ऋणता के अनुसार किसी तत्व का एक परमाणु या दूसरे तत्व के परमाणु से जितनी संख्या में आवेश यानी कि इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है वह उसकी ऑक्सीकरण अवस्था कहलाती है। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना या त्यागना, अब वो ऑक्सीकरण अवस्था कहलाती है। इसके केस में देखो मैं आपको एक, अब आप इस चीज़ पे फोकस करो कि ये क्या है। देखो ये ग्रुप, ये अपने वर्ग हैं कि फर्स्ट वर्ग सेकंड थर्ड, सॉरी थर्ड नहीं आया, डायरेक्ट तेरह आ गया, क्योंकि तीन से लेके बारह तक तो कौन आ गया, डी ब्लॉक। और डी ब्लॉक के केस में अपन बोलते हैं परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था होती है, उनको आगे पढ़ते हैं। फिलहाल अपन इतना ही पढ़ते हैं कि डी तत्व संक्रमण तत्व है, इनकी ऑक्सीकरण अवस्था परिवर्तनशील होती है, ठीक है। अगर मैं फर्स्ट और सेकंड की बात करूं तो संयोजकता कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, एक पहले में, दूसरे में कितनी है, दो, ठीक है। संयोजकता भी कितनी मानेंगे, एक और दो। हाइड्रोजन के साथ यौगिक बनाएगा तो सोडियम के साथ N A, calcium C A two, C H two. अब देखो हाइट सोडियम के बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन था इसलिए हाइड्रोजन के साथ एक साथ जुड़ सकता था। इसी प्रकार कैल्शियम के बाह्यतम कोश में दो इलेक्ट्रॉन थे तो दो हाइड्रोजन से संयोग कर सकता है। देखो संयोग क्या सिस्टम होता है कि कोई भी तत्व जैसे कि अब सोडियम है तो सोडियम नाइट हाइड्रोजन से तभी संयोग कर सकता है जब इसका एक इलेक्ट्रॉन इसके हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन से जुड़ता है, ये बॉन्ड बनाता है, इसको अपन संयोग कहते हैं। ऐसे नहीं है कि बिना इलेक्ट्रॉन संयोग कर लेगा, इलेक्ट्रॉन होना जरूरी है। आगे बात समझ में। तो इसी प्रकार अब आप एक चीज़ और नोटिस कर रहे हो कि जैसे अब ये सोडियम ऑक्सीजन के साथ जुड़ा तो ऑक्सीजन की संयोजकता कितनी होती है, माइनस दो होती है। तो सोडियम प्लस वन, हमेशा plus one, always plus one, कभी भी कहीं भी किसी के साथ भी दुनिया में पाया जाता हो प्लस वन ही रहेगा। जैसे मैंने कहा कि ग्रुप फर्स्ट और सेकंड इनकी फिक्स है। ग्रुप फर्स्ट में हाइड्रोजन के अलावा सबकी प्लस वन है, हाइड्रोजन की भी प्लस वन होती है लेकिन हाइड्रोजन की माइनस वन भी हो सकती है।
अब जैसे यहाँ पे ये सोडियम के साथ हाइड्रोजन की माइनस वन ही है, सोडियम तो प्लस वन है लेकिन हाइड्रोजन माइनस वन है, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ देखो आप, अ, सोडियम, सोडियम प्लस वन है यहाँ पे और ऑक्सीजन माइनस टू है। अब देखो ये क्या सिस्टम होता है, जैसे कि ये सोडियम है और ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन की माइनस टू होती है और सोडियम की प्लस वन, यानी कि सो ऑक्सीजन की संख्या कितनी लेनी है एक, और सोडियम की संख्या कितनी लेनी है दो। ऐसे अभी जो मैं आपको बता रहा था सिस्टम वाली सिस्टम, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने को ये इनके ऑक्साइड और इनके हाइड्राइड, एच जुड़ना यानी कि हाइड्राइड बोलते हैं, और ऑक्सीजन के जुड़ने को ऑक्साइड बोलते हैं। तो इनके हाइड्राइड और ऑक्साइड पढ़े हैं अपन, क्या क्या पढ़े इनके, हाइड्राइड और ऑक्साइड पढ़ने की कोशिश करें। ऐसे एल्युमिनियम के मैंने कहा कि ये तीन जुड़ जाएगा, सिलिकॉन में चार जुड़ जाएगा। अब बात आई फास्फोरस की, अब ये पी एच फाइव नहीं हुआ, पी एच थ्री हुआ, पी एच फाइव नहीं हुआ, पी एच थ्री हुआ। क्यों? क्योंकि देखो फास्फोरस के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन थे, पाँच इलेक्ट्रॉन थे, ठीक है। कितने इलेक्ट्रॉन थे, ये मैंने पाँच इलेक्ट्रॉन इसके बाह्यतम कोश में लगा दिए। अब इसको अष्टक पूरा करना है। अष्टक जैसे इससे एक हाइड्रोजन जुड़ जाए यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ जाए इससे, ठीक है, एक हाइड्रोजन इसका यहाँ जुड़ गया, ठीक है। अब देखो क्या हुआ, दो ये, दो ये वाले और दो ये वाले, ये वाले, अब हो गया ना इसका, इसका भी अष्टक पूरा हो गया। यानी कि फास्फोरस पाँच है तो पाँच तो पाँच के साथ संयोग करेगा तो दस हो जाएँगे। यानी कि अगर इसके तीन इलेक्ट्रॉन भी संयोग कर लेते हैं तो कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, आठ हो जाएँगे। इसी प्रकार देखो ऑक्सीजन भाई साहब, ऑक्सीजन भाई साहब ने भी बाह्यतम कोश में सल्फर है, सल्फर के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, छः। भाई ऑक्सीजन फैमिली से है, सो-, सोलहवें ग्रुप का है, देखो सोलहवें ग्रुप का है, बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन तो छः हैं, लेकिन संयोजकता देखो दो भी हो सकती है और छः भी हो सकती है, ठीक है। अब दो क्यों होगी, क्योंकि अगर ये दो के साथ भी साझा कर लेता है तो इसके बाह्यतम कोश में अष्टक पूरा हो जाता है। हालाँकि अपवाद हैं कई, जो जिसमें ये चार भी देता है, जिसमें ये छः भी देता है, है ना, वो एक चीज़ अलग होती है, बट इसका अष्टक हो गया पूरा। ऐसे क्लोरीन है, क्लोरीन के बाह्यतम कोश में सात होते हैं, अगर एक भी इलेक्ट्रॉन साझा कर लेता है तो इसका भी अष्टक पूरा हो जाता है। ऐसे ही ऑक्साइडों के केस में बात रामायण बोली गई है कि ऑक्साइडों के केस में भी देखो, सो ये मतलब एक ऑक्सीजन की माइनस टू है, उस हिसाब से आपको प्लस वन है। और एक बात का ध्यान रखना, एक जो आपका यौगिक होता है कोई भी एक्स वाई जेड, वो टोटली रूप से उदासीन होता है, न्यूट्रल होता है, उसमें कोई चार्ज वार्ज नहीं होता है, ठीक है। तो इसके केस में इस प्रकार से चीज़ें दिखाई गई है। आगे बात समझ में आपको? हाँ, तो देखो अभी बैलेंस की बात करें तो फॉर इंग्लिश मीडियम अभी आपने समझा, बट मैं कुछ वर्डों का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप नोट्स कैसे बनाओगे, नोट्स आप यहाँ से उठाओगे। जो चीज़ आपको समझ में नहीं आती कि सर कौन सी चीज़ कहाँ से क्या पुटअप करें, वो आप पूछ सकते हो। कि यही बात है कि the, the number of electron present in outermost shell an uh, element determine valency of that element. This property can be explained by electronic configuration of element. Generally the number of hydrogen atom combination with at, uh, atom an atom an element और और half of the number of oxygen element combine with an atom is called as valency. ठीक है, element of same group show some valency because electronic configuration. ये भी बता दिया कि एस ब्लॉक में जो फर्स्ट और ग्रुप सेकंड ग्रुप है, इसके केस में आपको बता रखा है कि कैसे फर्स्ट ग्रुप की वन होती है, सेकंड ग्रुप की टू होती है। इस प्रकार the valency of P block, P block में तेरह से आपके जो थर्टीन से सेवनटीन है उनके केस में मैंने अभी आपको जो बताया आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन, और generally valency of eighteen group is zero on moving in the left to right period, valency increase one से फोर तक, यानी कि अगर अपन एक पीरियड के अंदर वन से फोर तक लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं तो एक से चार तक इंक्रीज होती है, उसके बाद डिक्रीज होने लग जाती है, अभी जो आपको एक ग्राफ के स्केल में बताया। उसके बाद आपका if element combine with oxygen valence increase, यानी कि ऑक्सीजन के साथ अगर कोई संयोग करता है तो वो प्लस वन से लेके प्लस सेवन तक, यानी कि एक से लेके सात तक भी दे सकता है। और लेंथेनाइड, एक्टेनाइड और डी ब्लॉक एलिमेंट्स की जो ऑक्सीकरण अवस्था होती है वो वेरिएबल होती है, चेंजेज होती है। In it is character of properties of element, properties of element of this group now is oxidation state is used in, देखो आजकल क्या करने लगे हैं अपन बैलेंसी के स्थान पर ऑक्सीडेशन नंबर का प्रयोग करने लगे हैं। According to electronic negativity of electron और चार्ज एक्सेप्टेड बाय एटम, यानी कि ये किसका फंडा है सब, इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी का, ठीक है। तो ये बता दिया element for atom another element is called it is. अभी जो आपको एक टेबल समझाती वो सेम ही है, बस फ़र्क इतना ये इंग्लिश में लिख रखी है वो हिंदी में थी, बाकी इसके भी समझाने का पर्पज वही है सेम एज। आप इस प्रकार से ही आपका होमवर्क कंप्लीट करोगे, ठीक है। Thank you so much.